नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का डेटा टैब। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे डेटा टैब दिया गया हुआ है जिसमें अलग अलग group में बांटा गया। जैसे फर्स्ट ऑप्शन हमारा आता है जैसे get external data, connection, sort and filter, data tool और आउटलाइन। तो पहला group जैसे हमारा है दोस्तों फ्रॉम एक्सेस। फ्रॉम एक्सेस का मतलब होता है दोस्तों कि अगर हमने एम एस एक्सेस के अंदर कोई फ़ाइल बनाई हुई है और उसको एम एस एक्सेल के अंदर इंपोर्ट करना है दोस्तों, तो हम फ्रॉम एक्सेस का यूज करेंगे। फ्रॉम एक्सेस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे दोस्तों, जो भी फाइलें बनाई गई हैं एक्सेस में, जैसे मान लीजिए मैंने डेस्कटॉप एक फ़ाइल बना के रखी हुई है रिकॉर्ड के नाम से, ये रिकॉर्ड जो है दोस्तों वो मैंने एम एस एक्सेस में बनाई हुई है। अगर इस रिकॉर्ड को मुझे एक्सेल में इंपोर्ट करना है दोस्तों, तो मुझे इस रिकॉर्ड को सिलेक्ट करके यहाँ पर ओपन बटन पे प्रेस करना है। जैसे ही आप दोस्तों ओपन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको इंपोर्ट डेटा का ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ से आपको ये सिलेक्ट करना है कि जो डेटा आप इंपोर्ट करना चाहते हो वो किस तरीके से इंपोर्ट करना चाहते हो। टेबल में इंपोर्ट करना चाहते हो दोस्तों या फिर पिवट टेबल के रिपोर्ट में चाहते हो। दोस्तों हमें सिंपल टेबल में करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे टेबल सेलेक्ट किया है। आप चाहो तो कोई और ऑप्शन यूज कर सकते हो। फिर इसके बाद हमें यहाँ ओके बटन प्रेस करना है। अब देखो दोस्तों ये जो डेटा है मैंने एम एस एक्सेस में बनाया हुआ है, जो मैंने एम एस एक्सेल में इंपोर्ट करा दिया। इस तरह से दोस्तों हमने फ्रॉम एक्सेस का यूज किया है। बाकी जो डेटा आया हुआ है इसमें आप फ़िल्टर वगैरह का यूज कर सकते हो, जिसको मैं आगे कवर करूँगा। अगला ऑप्शन होता है दोस्तों फ्रॉम वेब। अब इससे दोस्तों आप ऑनलाइन अगर किसी साइट से कोई चीज़ को एक्सेल में इंपोर्ट करना चाहते हो दोस्तों, तो आप फ्रॉम वेब का यूज करोगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको साइट का नाम टाइप करना है जिस साइट से आप डेटा को इंपोर्ट करना चाहते हो। जैसे मान लीजिए मैंने प्राइम टेक हिंदी टाइप किया, prime tech Hindi dot in. अब हमें यहाँ पे गो बटन पे प्रेस करना है। जैसे ही हम गो बटन पे प्रेस करेंगे दोस्तों ये थोड़ा सा टाइम लेगा और यहाँ पे कुछ एक स्क्रिप्ट एरर का ऑप्शन आएगा, इसको आपने यस करके सेव कर लेना है। जितनी बार है दोस्तों इसको यस कर लेना आप। अब देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ प्राइम टेक हिंदी टाइप किया, अब यहाँ पे प्राइम टेक हिंदी आ चुका है और इसमें डेटा को इंपोर्ट करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। अब ये पूरा सेलेक्ट हो चुका है और यहाँ पे हम इंपोर्ट कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों वो चीज़ें जो हमने साइट से सेलेक्ट कर रखी है वो हमें एक्सेल में इंपोर्ट करना है, तो हमें यहाँ पे वर्कशीट का लोकेशन देके और यहाँ पे ओके बटन प्रेस करना है। तो अब यहाँ पे देखिए दोस्तों जो भी उस साइट पे चीज़ें थी वो यहाँ पे बड़ी आसानी से इंपोर्ट हो जाएंगी, जिसको आप यूज कर सकते हो अपने हिसाब से। अगला ऑप्शन होता है दोस्तों फ्रॉम टेक्स्ट। दोस्तों इसका हम यूज करके जैसे हमने मान लीजिए कोई नोटपैड में अगर हमें कोई चीज़ टाइप कर रखा है तो उसको दोस्तों हम बड़ी आसानी से यहाँ पे इंपोर्ट करा सकते हैं। तो इसको करके देखते हैं दोस्तों। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे नोटपैड टाइप किया और आपको समझाने के लिए मैं एक छोटा सा डेटा यहाँ पे तैयार करता हूँ। जैसे मैंने लिखा नेम और फिर टैब बटन प्रेस किया, पोस्ट, फिर यहाँ पे सैलरी।
यहाँ पे जैसे मान लीजिए एक नाम टाइप कर दिया फैजान, पोस्ट में मैनेजर, सैलरी मान ये टाइप कर दिया। एक और नाम दोस्तों यहाँ पे ऐड कर देता हूँ रमेश, और सैलरी डाल देता हूँ यहाँ पे। और फिर दोस्तों मैं इसको सेव कर लेता हूँ। इसको मैंने सेव कर लिया दोस्तों डेस्कटॉप की लोकेशन पे। इसको मैंने सेव कर लिया दीपक के नाम से, दीपक फाइल, और इसको हमने सेव कर दिया और इसको क्लोज कर दिया। दोस्तों फ्रॉम टेक्स्ट से हम नोटपैड की फ़ाइल को इंपोर्ट करा सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, हमने सेव कर रखा है दोस्तों डेस्कटॉप पे, तो आपको डेस्कटॉप का लोकेशन लेना है। फिर हमने फ़ाइल हमारी जो है वो दीपक फाइल के नाम से इंपोर्ट करना है। अब दोस्तों जब आप इंपोर्ट कराओगे तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा आपको, एक फिक्स्ड विथ और एक डिलिमिनेट। जब आप दोस्तों फिक्स्ड विथ पे करोगे और नेक्स्ट करोगे तो ये क्या होगा कि जितने भी आपने नेम पोस्ट सैलरी आपने टाइप कर रखा है वो एक ही सेल में इंपोर्ट हो जाएंगे दोस्तों, कुछ इस तरह से। अगर आप अलग-अलग कॉलम में चाहिए दोस्तों आपको तो इसको डिलीट करिए, दोबारा आपको यहाँ पे आना है और यहाँ पे फ्रॉम टेक्स्ट में जाना है दोस्तों और अपनी फ़ाइल को सिलेक्ट करना है और यहाँ इंपोर्ट करना है। और यहाँ पे दोस्तों फिक्स्ड विथ के ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना है। अब देखिए दोस्तों ये अलग-अलग कॉलम में दिखाई दे रहा है और यहाँ पे फिनिश ऑप्शन पे क्लिक करके ओके बटन प्रेस करना है। तो इस तरह से दोस्तों आप देखोगे जो भी आपने वहाँ पे टेक्स्ट फाइल में डेटा तैयार किया था वो बड़ी आसानी से एक्सेल में इंपोर्ट हो जाएगा। तो जो ऑप्शन होता है दोस्तों वो होता है from other source. From other source का दोस्तों इस तरह से हम यूज कर सकते हैं। जैसे हमने मान लीजिए एसक्यूएल सर्वर पे कोई काम कर रखा है तो हम वहाँ से डेटा को इंपोर्ट करा सकते हैं। तो इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। अब दोस्तों जैसे यहाँ पे आता है रिफ़्रेश ऑल। रिफ़्रेश ऑल का दोस्तों यूज कैसे करते हैं, जैसे मान लीजिए मुझे रिफ़्रेश ऑल करना है, ये हमारे पास डेटा तैयार है। अब रिफ़्रेश ऑल में जाएंगे हम यहाँ पे। अब जैसे मान लीजिए कि जो मैंने नोटपैड के अंदर जो फाइलें बनाई थी उसमें मैंने दो एंट्री कर दी है, उसमें अगर कुछ और मैं ऐड करता हूँ, किसी प्रकार का कोई भी चेंजमेंट करता हूँ, तो वो दोस्तों जो नोटपैड में चेंज हम करेंगे वो एक्सेल में भी ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। तो इसको हम करके देखते हैं दोस्तों। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ से मिनिमाइज़ किया और दीपक फाइल को मैंने ओपन विथ करके इसमें से कुछ एडिट कर देता हूँ। जैसे एक नाम टाइप कर दिया यहाँ पे वीरेन, यहाँ पे हमने इनका पोस्ट दे दिया और सैलरी हमने डाल दी यहाँ पे। अब दोस्तों हमने इसको सेव कर दिया। अब इसको क्लोज करके दोबारा हमें एक्सेल में आना है और यहाँ पे दोस्तों होता है रिफ़्रेश ऑल, और इसमें दोस्तों रिफ़्रेश ऑल में भी आपको सेटिंग करना पड़ेगा। मैं आपको प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन समझा देता हूँ पहले। अगर आपने दोस्तों prompt for file the name on refresh, तो दोस्तों पहले यहाँ पे फाइल का नेम आएगा, उसके बाद ये रिफ़्रेश होगा। जैसे देखिए आपने ये इस ऑप्शन का अगर आपने सेलेक्ट कर रखा है तो यहाँ रिफ़्रेश ऑल में जाके रिफ़्रेश ऑल में जाना है आपने और अपनी फ़ाइल को सिलेक्ट करना है। जैसे दीपक फाइल हमने दिया था, इंपोर्ट कराना है। अब देखिए वहीं उसी के नीचे जो अगला नाम आपने ऐड किया था वो इंपोर्ट हो गया।
लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हो फाइल ना लेके और डायरेक्ट रिफ्रेश हो जाए तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है, ऊपर वाले ऑप्शन को हटाना है, रिफ्रेश एवरी पे क्लिक करके और यहाँ पे ओके बटन प्रेस करना है। अब इसको दोस्तों मैं मिनिमाइज़ करता हूँ और यहाँ देखिए मैंने किसी प्रकार का कोई भी चेंज कर दिया। जैसे मान लीजिए यहाँ पे मैंने तीन एंट्री दे दी, एक एंट्री और ऐड कर देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया गगन और इनको हमने कुछ पोस्ट दे दिया और इनकी सैलरी डाल दी यहाँ पे। अब दोस्तों इसको सेव करना है और इसको क्लोज करना है, दोबारा एक्सेल वाली सीट पे आनी है और यहाँ रिफ्रेश पे जाना है, रिफ्रेश ऑल करना है। अब देखिए दोस्तों बिना फाइल लिए हुए ये डेटा इंपोर्ट हो चुका है जो हमने लास्ट में ऐड किया था। तो इस तरह से दोस्तों हम बड़ी आसानी से रिफ्रेश का यूज कर सकते हैं। कनेक्शन हमने जो जो फाइलें खोल रखी हैं उसका कनेक्शन यहाँ पे दिखाई देगा। अगला group जो दोस्तों आता है वो आता है Short and filter का, जिसमें हम शॉर्ट डेटा को सॉर्ट करना सीखेंगे, फिल्टर सीखेंगे और advance filter सीखेंगे। इसके लिए दोस्तों मैंने एक शीट बनाई हुई है, उसको मैं यहाँ पे इंपोर्ट करा लेता हूँ। ये है दोस्तों एक रिकॉर्ड है मेरे पास। अब इसमें हमें सबसे पहले तो डेटा को सॉर्ट करना सीखना है। जैसे मान लीजिए हमने एक डेटा तैयार कर रखा है, इसको सॉर्ट करके ए टू जेड के प्रोसेस से लगाना है तो हम ए टू जेड के हिसाब से लगा सकते हैं असेंडिंग ऑर्डर में। जो इनके नाम हैं वो बढ़ते क्रम में सेट हो जाएंगे, साथ साथ इनका टोटल और जितने भी सब्जेक्ट के नंबर हैं जो भी रिकॉर्ड दिए गए हैं वो भी चेंज होंगे नाम के साथ। इसको दोस्तों अगर जेड टू ए में करना चाहते हो आप तो जेड टू ए में कर सकते हो आप। तो ये इसी तो दोस्तों ये सिंपल सॉर्ट होता है। अब इसमें जैसे मान लीजिए मुझे डेटा को सॉर्ट करना है, लेकिन मुझे सॉर्ट करना है टोटल के हिसाब से, यानी जिनकी टोटल सबसे ज़्यादा है वो एंट्री सबसे ऊपर रन करनी चाहिए और जिनका टोटल सबसे कम है वो एंट्री सबसे नीचे आना चाहिए। तो यहाँ पे दोस्तों हम सॉर्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे सॉर्ट वाले ऑप्शन पे जाने के बाद सॉर्ट बाई में हम करना है टोटल, और यहाँ पे हमें सॉर्ट वैल्यू को करना है दोस्तों, और हमें करना है लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट। तो जिस स्टूडेंट को हमने सबसे ज़्यादा नंबर दिया है दोस्तों उसकी एंट्री सबसे ऊपर आएगी। इस तरह से देखिए तीन सौ तिहत्तर हमने सूरज को दे रखा है, इसका हाईएस्ट नंबर हमने दिया हुआ है, इसकी एंट्री सबसे ऊपर आएगी, और एक सौ चार नंबर करण को मिला है तो इसकी एंट्री सबसे नीचे आएगी। अभी जो दोस्तों डेटा को हमने सॉर्ट किया है वो किया हमने नंबर के हिसाब से। अब जो हम डेटा को सॉर्ट करेंगे दोस्तों वो करेंगे हम कलर के हिसाब से। दोस्तों हम डेटा को सेल के कलर के हिसाब से भी सॉर्ट कर सकते हैं और टेक्स्ट के कलर के हिसाब से भी सॉर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये सब हमने टोटल के नंबर को सिलेक्ट किया। अब मैं इसमें एक कंडीशन लगाता हूँ जिसके लिए मुझे Home Menu में आना है, फिर condition and formatting, highlight, cell, ruler और ग्रेटर देन। मुझे उन नंबरों को हाईलाइटेड कर और इनको इसमें मैं एक अलग सा कलर देता हूँ, ग्रीन। ओके बटन प्रेस किया मैंने। दोबारा मैंने एक कंडीशन और लगाई, लेस देन, जिन बच्चों का नंबर कम है दो सौ से कम है उसमें मैंने यहाँ पे अलग सा कलर दे दिया। जैसे मान लीजिए मैंने उसमें रेड दे दिया।
अगली कंडीशन एक और हमने अप्लाई कर दी बिटवीन का, जैसे 201 से लेके 275 के चौहत्तर के बीच के जो नंबर है उसमें मैंने यहाँ पे येलो कलर दे दिया। इस तरह से दोस्तों हमने इसमें कंडीशन लगाई हुई है। अब जो दोस्तों डेटा को हमें सॉर्ट करना है इसमें, वो करना है हमें सेल के नंबर से। चलिए इसको करके देखते हैं, बड़ी सिंपल है ये। हमें आना है दोस्तों शॉर्ट पे। शॉर्ट में जब आप आओगे दोस्तों तो आप शॉर्ट बाई हमने टोटल डाल दिया, और शॉर्ट ऑन में हमें वैल्यू नहीं सेल कलर डालना है। तो जिन बच्चों का नंबर हमने 275 से ज़्यादा वाले नंबर पे हमने ग्रीन कलर शो कराया था, उनकी एंट्री हमें सबसे ऊपर चाहिए। तो फर्स्ट में हमें ग्रीन लेनी है और ऑन टॉप पे रखना है। इसके बाद हमें दूसरा जो कलर की हमने कंडीशन दी थी, यानी जिन बच्चों का नंबर 201 से लेके 274 के बीच में था, उसको मैं सेकंड नंबर पे रखना चाहता हूँ, यानी येलो वाला कलर। तो हमें ऐड लेवल में आना है दोस्तों, और यहाँ से भी हमें टोटल का ऑप्शन लेना है, और यहाँ पे सेल का कलर लेना है दोस्तों, और यहाँ पे येलो लेना है। इसके बाद नीचे जो हमारा थर्ड ऑप्शन बच जाता है रेड वाला, यानी जिन बच्चों का नंबर कम था, 200 से कम था, उसमें हमने रेड का कलर दिया था। तो ऐड लेवल में आना है दोस्तों, और यहाँ पे भी हमें टोटल लेना है, और यहाँ पे भी सेल कलर लेना है, और यहाँ पे हमने रेड कलर ले लिया। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पे आपको ओके बटन प्रेस करना है। तो जो डेटा अब आपका सॉर्ट हुआ है दोस्तों वो कलर के हिसाब से हुआ है। आप बड़ी आसानी से इसको देख सकते हो। 275 वाला सबसे ऊपर आ रहा है, यानी जिन बच्चों का नंबर हमने 275 से ज़्यादा दिया है वो सबसे ऊपर आएगा। बीच में हमारा येलो वाला कलर आ रहा है, और नीचे जिन बच्चों का नंबर 200 से कम है वो रेड में आ रहा है। तो ये दोस्तों हमने सॉर्ट किया जो है वो कलर के हिसाब से किया है। बाकी आप फ़ॉन्ट के कलर, टेक्स्ट के कलर के हिसाब से भी डेटा को सॉर्ट कर सकते हो। अगला ऑप्शन आता है दोस्तों फ़िल्टर का। जैसे मान लीजिए हमने इसमें फ़िल्टर लगाना है, इस डेटा को सिलेक्ट करना है, और यहाँ पे तीन कॉलम है, नेम ऑफ स्टूडेंट, क्लास और सेक्शन। जो बच्चा बारहवीं क्लास में है और सेक्शन बी में है, सिर्फ मुझे उसका रिपोर्ट निकालना है। तो दोस्तों हमें यहाँ पे क्लिक करना है, सबको हटाना है और सेक्शन बी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ओके बटन प्रेस करना है। तो जो बच्चा क्लास बारहवीं में और सेक्शन बी में है, सिर्फ दोस्तों उसका रिपोर्ट आएगा। अगर आप इसको क्लियर करना चाहते हो तो यहाँ से क्लियर कर लो, फिल्टर का निशान हटाना चाहते हो तो आप यहाँ पे हटा सकते हो। अब जैसे मान लीजिए हमने सब बच्चों को अलग अलग नंबर दे रखा है, अब हमें अपने ज़रूरत के हिसाब से इस नंबर को फ़िल्टर करना है। यहाँ पे हमें क्लिक करना है और नंबर फिल्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इक्वल टू, मान लीजिए मुझे वो रिपोर्ट देखनी है जिसको मैंने टोटल 335 नंबर दे रखा है, तो यहाँ पे वो नंबर टाइप करना है जिसका आपने रिपोर्ट निकालना है। यहाँ पे वो नंबर टाइप करके और ओके बटन प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ देखिए बंटी को हमने 335 नंबर दे रखा है, सिर्फ इसी का रिपोर्ट आएगा। कंट्रोल जेड करके दोस्तों पीछे आ जाएँ। और हम इसमें क्या यूज कर सकते हैं दोस्तों, मान लीजिए मुझे नंबर फिल्टर लगाना है ग्रेटर देन का, मुझे उन बच्चों का रिपोर्ट निकालना है जिनको मैंने 300 से ज़्यादा नंबर दे रखा है, तो इस पर 300 टाइप करो दोस्तों और ओके बटन प्रेस करो। जिन स्टूडेंट को आपने 300 से ज़्यादा नंबर दे रखा है सिर्फ उनकी एंट्री आएगी। अगला कंडीशन इसमें है दोस्तों बिटवीन का, जैसे मान लो कि आप यहाँ पे बिटवीन का ऑप्शन यूज कर सकते हो। जिन बच्चों को मैंने नंबर दे रखा है 200 से और 300 के बीच में, तो आप यहाँ फर्स्ट वाले पे 200 लिखें, नीचे 300 और ओके बटन प्रेस करें। तो 200 से लेकर 300 के बीच के नंबर में जिनका टोटल आ रखा है सिर्फ उन्हीं का रिपोर्ट आपके सामने आ गया। अगला ऑप्शन जो दोस्तों इसमें होता है वो हमें टॉप के नंबर निकालने हो या फिर बॉटम के नंबर निकालने हो, वो हम निकाल सकते हैं। जैसे हम टॉप पे जाएंगे, अब यहाँ पे मान लीजिए मुझे बॉटम वाले नंबर निकालने हैं, जिन बच्चों का नंबर कम है, सबसे कम है, वो 5 बच्चे हमें चाहिए। ओके बटन प्रेस करिए, तो ये 5 बच्चे ऐसे हैं जिनका नंबर सबसे कम है। आप इसमें चाहो तो टॉप का भी निकाल सकते हो, यहीं पे जाना है हमें, टॉप के ऑप्शन पे जाना है। जितने भी आपको टॉप 7 चाहिए या टॉप 3 बच्चे चाहिए तो टॉप 3 पर डालो और यहाँ ओके बटन प्रेस करो, तो आपके सामने यहाँ पे टॉप 3 स्टूडेंट की लिस्ट आ जाएगी। तो आप अलग से भी निकाल सकते हो डेटा को। जैसे मान लीजिए ये हमने टोटल दे रखा है या हमने नेम ऑफ स्टूडेंट लिखा हुआ है, तो मैंने यहाँ पे टाइप किया नेम ऑफ स्टूडेंट और मुझे जिनका नाम स्टार्ट होता है एस अल्फ़ाबेट से उनकी एंट्री चाहिए। तो एडवांस पे जाएंगे हम दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन आता है filter the list in place, यानी जिन बच्चों का नाम एस अल्फ़ाबेट से स्टार्ट है उनकी एंट्री सिर्फ हमें निकालनी है। तो दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन आता है, एक तो filter the list in place, एक कॉपी टू अनदर लोकेशन। अगर आपको इसी लिस्ट में फ़िल्टर करना है तो फर्स्ट ऑप्शन पे सिलेक्ट करके लिस्ट रेंज में आपको पूरा डेटा लेना है। सेकंड वाले क्राइटेरिया रेंज में आपको इस चीज़ को सिलेक्ट करना है और ओके बटन प्रेस करना। तो आप देखिए जिन बच्चों का नाम स्टार्ट था एस अल्फ़ाबेट से, सिर्फ उसकी ही एंट्री यहाँ पे शो करेगी। कंट्रोल जेड करके दोस्तों पीछे आ जाए और इसी में ऑप्शन आता है दोस्तों कॉपी टू अनदर लोकेशन, यानी ये डेटा मुझे ऐसे ही चाहिए और जिन बच्चों का नाम एस अल्फ़ाबेट से उनकी एंट्री मुझे अलग चाहिए। तो कॉपी टू अनदर लोकेशन के ऑप्शन पे आना दोस्तों। फर्स्ट में आपको डेटा का रेंज लेना है, लिस्ट रेंज में पूरा डेटा ले लीजिए और क्राइटेरिया रेंज में जो हमें निकालना उसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और कॉपी टू हमें कॉपी का करना है वो एरिया लेके ओके बटन प्रेस कर दीजिए। तो आप देखिए एस वाली एंट्री आपको नीचे मिल जाएगी, ये एंट्री ऐसी रह जाएगी। तो इस तरह से आप दोस्तों advance filter का भी आप यूज कर सकते हो और इसमें आप ये भी निकाल सकते हो, जैसे ये टोटल हमने दे रखा है, जिन बच्चों का हमने टोटल दे रखा है ग्रेटर देन इक्वल टू 300, तो आप अलग से भी चाहो तो आप निकाल सकते हो। एडवांस में आइए, कॉपी टू अनदर लोकेशन वाले ऑप्शन पे मैं आपको बता दूं, इसको डिलीट करिए। फर्स्ट में आपको लिस्ट की रेंज लेनी है दोस्तों, सेकंड में आपको क्राइटेरिया लेनी है, थर्ड हमें कॉपी क्या करनी है, जहाँ भी हमें कॉपी करनी है वो हमने रेंज लेके ओके बटन प्रेस कर दी। तो जिन बच्चों को हमने 300 से ज़्यादा नंबर दे रखा है सिर्फ उनका रिपोर्ट आएगा। अगला जो दोस्तों group आता है वो होता है डेटा टूल का, जिसमें text to column, remove duplicate और data validation, consolidate and what if analysis को हम कवर करेंगे। जैसे टेक्स्ट टू कॉलम क्या होता है, मान लीजिए मैंने कुछ नाम लिखा, फैजान स्पेस दिया, गगन स्पेस दिया, नेहा स्पेस दिया, वीरेन स्पेस और जमुना, हमने कुछ नाम टाइप कर दिया।
एक्सेल में ही अब मुझे इसको अलग अलग कॉलम में करना है, तो फर्स्ट पे सेलेक्ट करके टेक्स्ट टू कॉलम, यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है, लास्ट में फिनिश करना है। तो जितने भी हमने नाम लिख रखा है वो अलग अलग कॉलम में ऑटोमेटिक ऐड हो जाएंगे। हम चाहें तो किसी सिंबल्स के हिसाब से भी इनको अलग अलग कर सकते हैं। जैसे मैं आपको समझाऊँ, मैंने एक नाम टाइप किया फैजान, अब मैंने यहाँ पे एक निशान लगा दिया, यहाँ पे हमने टाइप किया सोहन, फिर एक हमने निशान दे दिया रमेश, तीन नाम लिख दिया। अब हम इस, हमें इस निशान से यानी इस सिंबल से हमें अलग करना है, तो यहाँ पे आना है आपको, टेक्स्ट टू कॉलम में आना है दोस्तों, फिक्स में जाना है और नेक्स्ट करना है। तो दोस्तों हमें इस निशान से अलग करना है, तो हमें टेक्स्ट टू कॉलम पे आना है और यहाँ पे नेक्स्ट करना है, अदर में जाना है, अदर में दोस्तों यहाँ पे हमें वो निशान को यानी उस सिंबल को टाइप करना है। आप चाहो तो यहाँ कॉमा स्पेस वगैरह का भी यूज कर सकते हो अपने हिसाब से। अब हमें उस निशान से अलग करना तो यहाँ पे देखोगे आप अलग अलग हो गया, फिर यहाँ पे फिनिश कर देंगे। तो इस हिसाब से बड़ी आसानी से हमारा जो टेक्स्ट था वो कॉलम में ऐड हो गया। अगला ऑप्शन आता है दोस्तों रिमूव डुप्लीकेट का। जैसे मान लीजिए आपने जो डुप्लीकेट एंट्री कर रखी है, राम लिखा हमने, श्याम लिखा, फिर हमने राम लिखा। अब हमने राम दो बार टाइप किया हुआ है, इसको रिमूव करना है, तो यहाँ रिमूव डुप्लीकेट क्लिक करें और डुप्लीकेट वैल्यू को आप बड़ी आसानी से रिमूव कर सकते हैं। अगला ऑप्शन आता है दोस्तों data validation का। तो data validation का काम कैसे करेंगे दोस्तों, चलिए समझते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने एक फॉर्मेट बनाया, नेम डाला और यहाँ पे सैलरी, कॉन्टैक्ट नंबर और एक कॉलम बनाया सिटी। नेम में हमने कोई नाम टाइप कर दिया ABC। अब डालनी है मुझे सैलरी। अभी देखिए दोस्तों एक्सेल में किसी भी सेल में आप जो भी नंबर टाइप करते हो वो एंट्री हो जाती है, चाहे आप यहाँ पे हज़ार लिखो या फिर आप यहाँ पे पाँच हज़ार लिखो। लेकिन अब दोस्तों जो हमें एंट्री करनी है वो हमें अपने कंडीशन के हिसाब से करनी है। अब जैसे मान लीजिए जितने भी एम्प्लॉई हैं या जितने भी नेम हैं उनके आगे जो मुझे सैलरी फिल करनी है वो मुझे अपने ज़रूरत के हिसाब से फिल करनी है। या तो हम बिटवीन के नंबर दे रख सकते हैं, या फिर हम टॉप के नंबर रख सकते हैं, या फिर हम कम के नंबर रख सकते हैं। तो हमें जाना है दोस्तों यहाँ पे data validation पे। यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेगा, हमें फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फर्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सेटिंग, इनपुट मैसेज और एरर अलर्ट का ऑप्शन आएगा। तो सेटिंग वाले ऑप्शन में आना है दोस्तों और यहाँ पे होल नंबर टाइप करना है। सैलरी के लिए हमने क्या लिया है दोस्तों, यहाँ पे होल नंबर। अब हमें डेटा किस हिसाब से रखना है, बिटवीन का रखना है, ग्रेटर देन का रखना है या लेस देन का रखना है। मान लेते हैं हम बिटवीन का रखते हैं। मिनिमम नंबर हमने डाल दिया यहाँ पे दस हज़ार रुपये और मैक्सिमम नंबर डाल दिया हमने बीस हज़ार रुपये। अब हमें ओके बटन को प्रेस करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आप जो भी एम्प्लॉई या किसी का भी नाम टाइप करते हो और उनके आगे यहाँ पे सैलरी भरोगे तो वो दस हज़ार से लेके बीस हज़ार के बीच के जो रेंज होंगे वही एंट्री लेगा इसमें। जैसे मान लीजिए मैंने इनकी सैलरी अगर मैं पच्चीस हज़ार भरता हूँ तो ये मना कर देगा। अगर मैं इनकी सैलरी पंद्रह हज़ार भरता हूँ तो ये बड़ी आसानी से एक्सेप्ट कर लेगा, क्योंकि हमने वही कंडीशन वहाँ पे लगाई हुई है।
तो एक और फॉर्मेट में मैं आपको समझाता हूँ, जैसे कॉन्टैक्ट नंबर टेन डिजिट का होता है। कभी कभी क्या होता है कि हम एंट्री करते हैं तो ग्यारह डिजिट भी भर देते हैं और नौ डिजिट भी भर देते हैं, तो एंट्री भरते हुए हमें गलती करने की संभावना है। तो इसमें हम दोस्तों एक टेक्स्ट की लेंथ फिक्स करेंगे और उतने ही टेक्स्ट की लेंथ इसमें एंट्री होगा। जैसे मान लीजिए हम इसको सिलेक्ट करना है, आपको data validation पे आना है, data validation पे आना है, यहाँ पे अलाउ में आपको टेक्स्ट लेंथ लेना है और लेंथ हमें ना ग्रेटर देन लेना है ना लेस देन लेना है, लेंथ हमें लेना है इक्वल टू, और लेंथ में डालना है टेन और ओके बटन प्रेस करना है। तो आप देखो यहाँ पे कोई भी नंबर टाइप करो दोस्तों, टेन डिजिट का ले ले, लेकिन अगर आप इसी नंबर को जैसे आठ डिजिट का डालते हो और एंटर की प्रेस करते हो तो वो एंट्री नहीं लेगा ना दोस्तों। ये टेन डिजिट से कम की एंट्री लेगा ना टेन डिजिट से ज़्यादा की एंट्री लेगा। ये दोस्तों हो गया दो ऑप्शन। एक और ऑप्शन मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए मुझे सिटी वाले कॉलम में एंट्री करनी है और हमारे पास एक लिस्ट है, उसी के हिसाब से इसमें एंट्री करनी है। जैसे मान लीजिए मेरी कंपनी में पांच राज्यों के एम्प्लॉय को काम करना है, तो जो सोर्स हम देंगे इसमें तो दोस्तों वही सोर्स इसमें एक्सेप्ट करेगा और वही एंट्री होगी, उसके अलावा कोई एंट्री नहीं होगी जो सोर्स आप डिफाइन करोगे। तो आपने इस कॉलम को सिलेक्ट करना है, data validation में आना है, data validation में आना है और येस बटन प्रेस करना है। यहाँ पे दोस्तों सेटिंग में आपको लेना है लिस्ट और यहाँ पे वो लिस्ट आपको डालनी है, यानी वो सोर्स आपको फिल करनी है जिसकी एंट्री आप चाहते हो। जैसे मान लीजिए मुझे एमपी के लोग चाहिए, फिर एक कॉमा देना है। अब मुझे यूपी के लोग चाहिए, यानी यूपी वाले स्टेट की एंट्री चाहता हूँ मैं, फिर नई दिल्ली ले लेता हूँ मैं, और एक और हमने ले लिया हरियाणा और एक बिहार। याद रहे दोस्तों जो भी नाम आप टाइप करोगे उसके बाद कॉमा प्रेस करना है और ओके बटन प्रेस करना है। इस तरह से आप देखो यहाँ पे ड्रॉप डाउन की लिस्ट आ जाएगी और यहाँ से आप एंट्री को सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप कुछ टाइप करना चाहते हो दोस्तों तो वो एंट्री नहीं होगी। तो इस तरह से हमने data validation का ऑप्शन कवर किया। अगला जो ऑप्शन आता है दोस्तों वो आता है हमारा कंसोलिडेट का। कंसोलिडेट क्या होता है दोस्तों, चलिए इसको करके देखते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ कॉलम को ऐड कर लिया। अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे हमने टोटल का कैलकुलेशन किया हुआ है, इसी चीज़ को हम कंसोलिडेट से करके निकालेंगे। देखते हैं हम करके इसको, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे भी हमें कुछ और कैलकुलेशन करना है, मिनिमम, मैक्सिमम और एवरेज। टोटल के नीचे आपको कर्सर को रखना है, कंसोलिडेट पे जाना है और यहाँ पे फंक्शन वाले ऑप्शन पे हमें सम लेना है। और किसके रेफरेंस से हम टोटल निकालना चाहते हैं, तो हम हिंदी के रेफरेंस से निकालना है हमें। पहला हमने सब्जेक्ट पूरा सेलेक्ट किया, फिर ऐड बटन प्रेस करना है, फिर इंग्लिश का ऑप्शन लेना है, फिर ऐड करना है, फिर हमने यहाँ पे मैथ का ऑप्शन लिया। इसी तरह से जितने भी सब्जेक्ट के नंबर है सबको वन बाई वन सेलेक्ट करके ऐड करें और लास्ट में दोस्तों आपको ओके बटन प्रेस करना है। तो आप देखो यहाँ बड़ी आसानी से सबका टोटल यहाँ पे निकल के आ चुका है। अब इसी में हमें अगर मिनिमम देना है तो यहाँ पे आना है, यहाँ चेंज करना है मीन का ऑप्शन, रेफरेंस में आपको सिर्फ पहला सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, बाकी ऑलरेडी सेलेक्टेड है, आपको ओके बटन प्रेस करना है। मैक्सिमम में भी वैसे ही करना है, यहाँ मैक्स का ऑप्शन लेना है, रेफरेंस में आना है, हिंदी लेना है और ओके बटन प्रेस करना है। और एवरेज में भी दोस्तों वैसे ही करना है, एवरेज पे आइए, रेफरेंस में आइए, इसको लीजिए और ओके बटन प्रेस कीजिए। तो इस तरह से दोस्तों हमने कंसोलिडेट का ऑप्शन को कवर किया।
अगला जो दोस्तों ऑप्शन आता है what if analysis, जिसमें तीन ऑप्शन मिलेगा। पहला जो ऑप्शन आता है वो होता है दोस्तों सिनेरियो मैनेजर का, दूसरा जो ऑप्शन आता है गोल सीक, तीसरा जो ऑप्शन आता है वो दोस्तों डेटा टेबल का। तो सिनेरियो मैनेजर पे दोस्तों मैंने एक स्पेशल वीडियो बनानी है जो मैं आपको आगे बना के अपलोड करूंगा। गोल सीक और टेबल को हम कवर करते हैं। गोल सीक का मतलब क्या होता है दोस्तों, जैसे मान लीजिए मैंने एक कैलकुलेशन की हुई है, यहाँ पे यहाँ पे मैंने एक कैलकुलेशन कर ली, ये हमने टोटल निकाला हुआ है। अब जो स्टूडेंट है, मान लीजिए यहाँ पे मैंने एक स्टूडेंट को सिलेक्ट कर लिया हयात, हयात को हमने 277 नंबर दिया है। अब जो हयात का नंबर है ना, ये मैं चाहता हूँ ये 300 यानी 300 चाहता हूँ। तो आपको क्या करना है, इस नंबर को सिलेक्ट करना है और यहाँ गोल सीक पे आना है। अब हमसे पूछ रहा है टू वैल्यू, हमें वैल्यू कितनी चाहिए, हमें वैल्यू चाहिए 300। बाई चेंजिंग सेल, तो किस सब्जेक्ट के नंबर को आप चेंज करना चाहते हैं, हम चेंज करना चाहते हैं हिंदी का। तो दोस्तों अब जो हमारी वैल्यू हो जाएगी यानी हयात का जो टोटल होगा दोस्तों वो होगा 300, और जिसमें हमने चेंज करना है, जैसे हिंदी में चेंज करना है, 300 से जितने भी नंबर कम पड़ेंगे वो इसमें ऑटोमेटिक ऐड हो जाएंगे। देखो दोस्तों इस तरह से, तो यहाँ पे 300 हो गया और हिंदी में हमने तो यहाँ पे 23 नंबर कम था दोस्तों, तो वो ऑटोमेटिक ऐड ले लिया। अगला जो ऑप्शन आता है दोस्तों वो होता है डेटा टेबल। टेबल को क्रिएट करेंगे दोस्तों, जैसे देख लीजिए हमने सीट 3 पे आ गया मैं, आप किसी भी सीट पे क्रिएट करें। और यहाँ मैंने दो बार वन वन टाइप किया और इक्वल दे के यहाँ पे वन मल्टीप्लाई वन, इसी के नीचे दोस्तों वन वन का मल्टीप्लाई करने के बाद जो वन वैल्यू आएगी इसी के नीचे दोस्तों दो, इस तरह से नंबर भरते रहिए और इसके आगे हमने नंबर भर दिए जितने तक हमें टेबल क्रिएट करने हैं। मान लीजिए हमें 20 तक बनाना है, तो इस एरिया को सिलेक्ट करना है आपको। सिलेक्ट करने के बाद आपको डेटा टेबल में आना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा, row input cell, column input cell. यहाँ पे आप देखिए दो ऑप्शन आ रहे हैं, यानी दो वन वन है, तो किसी को भी किसी में क्लिक कर दीजिए यहाँ पे और ओके बटन प्रेस कीजिए, आपका देखो बड़ी आसानी से टेबल बन गया। अगला जो ऑप्शन आता है दोस्तों होता है group का। तो group में दोस्तों हम कॉलम को रो को group करते हैं। जैसे मान लीजिए ये स्क्रीन आपके सामने दिखाई दे रही है, अगर इसके आगे हमें कॉलम में काम करना है तो इस डेटा को हम group कर लेंगे। इसको हम सेलेक्ट करेंगे दोस्तों, यहाँ group पे जाएंगे, group पे हमें कॉलम group करना है तो हमने कॉलम group कर लिया। अब देखो यहाँ दोस्तों यहाँ माइनस का साइन आ रहा है, जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी एंट्री हाइड हो जाएगी यहाँ पे। और जो हमारा कॉलम स्टार्ट होगा दोस्तों वो जे से स्टार्ट होगा, क्योंकि इसके पीछे तक हमने वर्क कर रखा है। फिर जब आप प्लस का साइन शो कराओगे तो एंट्री आ जाएगी दोस्तों। तो इस तरह से जब हम स्क्रीन पे कॉलम में ज़्यादा काम कर लेते हैं तो उनको हम group कर लेते हैं। प्लस का निशान दिखाएगा दोस्तों एंट्री आने के लिए होता है और माइनस का निशान एंट्री को हाइड करने के लिए होता है। आप चाहो दोस्तों तो इसको क्लियर कर सकते हो, यहाँ अनग्रुप पे जाना है, अनग्रुप, और यहाँ पे कॉलम को अनग्रुप करना है। इसी तरह दोस्तों आप अगर रो वाइज group करना चाहते हो तो group पे जाओ, group पे जाओ, यहाँ रो का ऑप्शन लेना, ओके बटन प्रेस करना है। यहाँ पे देखो आप माइनस का साइन आएगा, यहाँ से ही हाइड हो जाएगा और एंट्री हमारी 22 से स्टार्ट होगी। इसके ऊपर का दोस्तों ऑप्शन नहीं आ रहा। आप प्लस का निशान दिखाओगे दोस्तों तो एंट्री आ जाएगी आपकी। अगर आप इसको भी अनग्रुप करना चाहते हो अनग्रुप पे आइए, अनग्रुप, हमें क्या अनग्रुप करना है दोस्तों, रो, रो पे क्लिक करके ओके बटन प्रेस करें।
तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों। इस वीडियो में हमने डेटा का ऑप्शन कवर किया। अगली जो वीडियो आएगी दोस्तों वो हमारा फार्मूला टैब और रिव्यू टैब के ऊपर आएगी। तो वीडियो में बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब करें।